गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruv Dhankar, former SBI PO। आज एक छोटा सा ब्रीफ सा सेशन लेकर आया हूँ। काफ़ी लोग काफ़ी सारे आर्टिकल्स रिगार्डिंग सीईटी मेरे साथ शेयर कर रहे हैं, जिनमें मोस्ट ऑफ द आर्टिकल्स कल के हैं, तीन तारीख के हैं। एक तारीख को बजट आपका रिलीज़ किया गया, उसमें सीईटी की कोई बात नहीं हुई। फिर उसके बाद आ, हमारे जो ऑनरेबल मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह जी, उन्होंने कमेंट किया कि from September onwards CET applicable होगा, एग्ज़ाम सीईटी के थ्रू कंडक्ट करवाए जाएंगे, NRA has already been setup, ऐसे करके uh, कुछ आर्टिकल्स में ये न्यूज़ आ रखी है। तो स्टूडेंट्स परेशान हो चुके हैं, जैसे कि वो हमेशा होते हैं। ऑल्दो मैंने कल आपको सेशन दिया था, आईबीपीएस ने कैलेंडर भी रिलीज़ कर दिया, स्टिल आपको परेशानी ये हो रही है कि सर सीईटी की ये अपडेट्स क्यों आ रही है। देखिए, once and for the last time मैं ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ। आईबीपीएस ने जो कैलेंडर रिलीज़ किया है EXAM DATES के साथ किया है, आप सभी देख सकते हैं वो EXAM DATES क्या हैं, ठीक है। Most of the date September या उससे पहले की है, ठीक है। अब let's say CET September onward से एग्जाम होना स्टार्ट होता है, नोटिफिकेशन आती है एंड जल्दी से जल्दी कब तक करवाया जा सकेगा? नवंबर से पहले तो नहीं हो सकता ना, नवंबर तक आपके सारे के सारे एग्जाम्स हो जाएंगे। अब उसके बाद भी सीईटी किस तरह से एक्ट करने वाली है? सीईटी जो एग्जाम लेगी that will be for prelims, that will be for phase one. Phase one के लिए यहाँ पर आपके एग्जाम्स होंगे। इन सीईटी से आपको क्या मिलेंगे? सीईटी से आपके कुछ स्कोर्स आएंगे और ये स्कोर्स यूज करेंगे डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि IBPS, एसएससी एंड मैनी, ठीक है। और फिर अपने अकॉर्डिंग ये ऑर्गेनाइजेशंस अपना फेज टू या मेंस एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। अब ये पूरी प्रोसेस लगते लगते अगला साल आ जाएगा। तो यार ये सीईटी के स्कोर काम कब आएंगे? ये सीईटी के स्कोर काम आएंगे सर जब 2022 के रिक्रूटमेंट्स निकलेंगे, 2022 के जो आपके बैंक या इंश्योरेंस रिक्रूटमेंट्स निकलेंगे, वहां पर ये सीईटी का स्कोर काम आ सकता है, अगर टाइमली जिस तरह से वो सरकार कोशिश कर रही है इसे जल्दी से जल्दी लागू करने की। अब इसमें हमें इस साल के रिक्रूटमेंट्स के लिए बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं। ऑलरेडी आईबीपीएस कैलेंडर आ चुका है। अगर आप एसएससी का देखें तो एसएससी का नोटिफिकेशन भी रिलीज्ड है, डेट्स भी उनकी मेंशन्ड है, साथ ही साथ आरबीआई के भी सारे नोटिफिकेशंस ऑलमोस्ट आना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया एसबीआई जूनियर एसोसिएट्स का भी नोटिफिकेशन आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। तो यार ये सीईटी को लेके अभी इस साल 2021 में तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सरकार कितना जल्दी भी लागू करने की कोशिश करे, इस साल के जो रिक्रूटमेंट्स हैं 2021 के जो रिक्रूटमेंट्स हैं वो ओल्ड पैटर्न पे रहेंगे। हमारे लिए IBPS ही कंडक्ट करवाएगा, एसबीआई वाले नोटिफिकेशन एसबीआई से, आरबीआई के आरबीआई से, ठीक है। अब सीईटी का जो एप्लीकेशन है ये आपको 2022 में देखने को मिलेगा। इसमें सेंट्रल लेवल एग्जाम्स तो हैं ही, नेशनल लेवल एग्जाम्स हैं, स्टेट लेवल भी जो एग्जाम्स रहते हैं वो भी इसके अंडर आएंगे। पर उसके लिए अभी हमें परेशान, अभी हमें फोकस रहना है, अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान देना है, अच्छे से रेगुलरली प्रैक्टिस करनी है, रेगुलर सेशंस अटेंड करने हैं, मॉक्स लगाने हैं। तो ये जो जो चीज़ें करने की ज़रूरत है वो करना अब हमें स्टार्ट करना पड़ेगा, बजाय कि इन नेगेटिव अपडेट्स में आप इंडल्ज करें। देखिए एटलीस्ट 4 से 5 स्टूडेंट्स ने मुझे आज व्हाट्सएप पे ही ये आर्टिकल सेंड कर दिया। इकोनॉमिक टाइम्स में शायद ये आर्टिकल आया था, जो बात मैंने आपके साथ शेयर की रिगार्डिंग CET update, जो सितंबर ऑनवर्ड्स वाली बात है। तो उसके लिए हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब इन चीज़ों पे बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए, रिक्वेस्ट आपसे यही रहेगी। अब इसके बाद मैं CET के ऊपर कोई भी इस तरह का वीडियो नहीं अपलोड करूंगा। जब तक ऑफिशियल कोई अपडेट आती है तो वो ज़रूर शेयर की जाएगी, पर इसके बाद नहीं, प्लीज़। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं, कि इस तरह के जो आर्टिकल्स हैं वो सर्कुलेट ना करें, इस तरह के आर्टिकल्स में ज़्यादा इंडल्ज ना करें और अपना टाइम ना वेस्ट करें, और इसके बजाय प्रिपरेशन पे फोकस करें। 2021 को अपना साल बना लीजिए, जान लगा दीजिए, जान लगा देंगे, पूरी मेहनत करेंगे, ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो ज़रूर 2021 में ही आपको जॉब मिलेगा। 2022 के लिए, CET के लिए, इन चीज़ों के लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और जब CET आएगा तो CET के लिए भी प्रिपरेशन करवाई जाएगी, पर अभी वो समय नहीं, अभी समय है ओल्ड पैटर्न पे सही तरीके से प्रिपेयर करना, ठीक है। I hope I have made myself clear. और अब आपके बिल्कुल क्लैरिटी ऑफ थॉट आ चुकी है, और अब बिल्कुल नहीं सोचना कितने भी आर्टिकल्स आए न्यूज़पेपर में, ना उन्हें सर्कुलेट करना है, ना उन पे टाइम वेस्ट करना है, सिर्फ अपनी प्रिपरेशन करना है, ठीक है। अब बैचेज ऑलरेडी चल रहे हैं, आप लोगों को बता रखा है, मेंस और प्री दोनों के लिए बैच चल रहे हैं। प्रीलिम्स के लिए नए स्टूडेंट्स और जो पुराने हैं, जो नए सिरे से तैयारी करना चाहते हैं, उनके लिए प्रीलिम्स का बैच है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको तैयारी करवाई जा रही है तरीके से। रीजनिंग का आपका एट पी एम पे सेशन और क्वांट्स का आपका सुबह 9 बजे सेशन इसके लिए रहता है। This is for prelims. अब इसी तरीके से मेंस के भी अभी भी हमारे 2 एग्जाम्स बाकी हैं, तो मेंस की जो हमारा पुराना कोर्स है अब भी कंटिन्यू है। आपका एंड, आपका साथ बिल्कुल एंड तक हम नहीं छोड़ेंगे, एकदम आखिरी जब एग्जाम बचेगा तब तक ये कोर्स चलेगा। और रीजनिंग का इसका टाइम रहता है सुबह 11:30 बजे, इलेवन थर्टी ए एम पे इसकी क्लास रहती है। और मेंस के लिए क्वांट्स की क्लास रहती है शाम को सवा छः बजे, सिक्स फिफ्टीन पी एम पे। हाँ जी, तो ये हमारा पूरा का पूरा रूटीन है हमारे शेड्यूल का प्रीलिम्स के लिए एंड मेंस के लिए। तो ये क्लासेस रेगुलरली अटेंड कीजिए। अब इसके अलावा अगर आपको और प्रैक्टिस कंटेंट की ज़रूरत है तो कुछ प्लेलिस्ट है जो मैंने सजेस्ट कर रखी है। प्री के लिए <clears throat> प्लेलिस्ट है रीजनिंग फॉर प्री के नाम से एंड क्वांट्स के लिए क्वांट्स फॉर प्री के नाम से। यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए आपको बहुत कंटेंट मिलेगा। Same goes for quants. Quants के लिए तैयार की गई है रीजनिंग फॉर मेंस के नाम से और क्वांट्स के लिए क्वांट्स फॉर मेंस के नाम से, जो प्लेलिस्ट सेक्शन में हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी। यहाँ से आपको प्रैक्टिस कर सकते हैं। और करंट अफेयर्स के लिए मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है अफेयर्स क्लाउड का 2021 का एनुअल सब्सक्रिप्शन अगर आप खरीद सकते हैं तो खरीद लीजिए। डिस्काउंट वगैरह लगा के आ, सारी चीज़ें करके चार सौ रुपये के अराउंड का पड़ता है, जहाँ पर बहुत अच्छे से डिटेल में आपको प्रिपरेशन करवाई जाएगी। इस साल की काफ़ी जो स्टूडेंट्स हैं इस सब्सक्रिप्शन से उनको बहुत बेनिफिट मिला है। तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो अफोर्ड कीजिए, नहीं कर सकते तो फ्री भी और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. Good night.